हेलो बच्चों, क्लास सेकंड, मैं Reeta Mishra आपकी हिंदी टीचर, और हम आज आपको बुक का फर्स्ट चैप्टर पढ़ाएंगे। क्या आपके चैप्टर का क्या नाम है? वीर तुम बढ़े चलो। तो आपके चैप्टर का नाम है वीर तुम बढ़े चलो। तो इस कविता को किसने लिखा है? इस कविता के कवि का नाम है द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। माहेश्वरी जी ने इस कविता के द्वारा बच्चों को बिना डरे आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया है। क्या किया है? प्रेरित किया है। तो <clears throat> क्या करना है हमें? पहले मुझे रीड करना है। तो आइए हम रीड करते हैं। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, हाथ में ध्वजा रहे, बाल दल सजा रहे। ध्वज कभी झुके नहीं, दल कभी रुके नहीं। सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम निडर हटो नहीं, तुम निडर डटो वहीं। तो कवि ने क्या बताया है इस कविता में कि वीर तुम बढ़े चलो, हे वीरों तुम आगे को बढ़ते चलो, धीर तुम बढ़े चलो, यानी कि हे वीरों तुम धैर्य रख करके आगे को बढ़ते चलो और हाथ में आपके ध्वजा रहे यानी कि झंडा रहे और बाल दल सजा रहे यानी कि बालकों का समूह सजा रहे, आपके साथ में चलता रहे और ध्वज कभी झुके नहीं, दल कभी रुके नहीं, यानी कि झंडे को कभी झुकने मत देना और अपने दल को कभी रुकने नहीं देना, चाहे सामने पहाड़ हो या सिंह की दहाड़ हो, कुछ भी हो, हे वीरों तुम आगे को बढ़ते चलो। हे धीर तुम अपना धैर्य धारण करके, धैर्य रख करके हाथ में अपनी ध्वजा, पताका, झंडा कुछ भी बोल सकते हैं आप उसको ले करके बालकों के समूह को सजा करके आगे को बढ़ते रहो और डर करके कभी भी रुको नहीं, बिना डर के आगे बढ़ते रहो। तो क्या करना है मुझे? ये कविता रीड करनी है, पढ़नी है और लर्न भी करना है। तो हम बाकी का आपको कल बताएंगे। Bye, good day.